Hello students, welcome to Padhlena। और आज मैं कराने जा रहा हूँ ट्वेल्थ क्लास के फ्लेमिंगो बुक की फर्स्ट पोम, जिसका नाम है my mother at sixty six. तो चलो स्टार्ट करते हैं।
पोम का नाम है my mother at sixty six. इसको लिखा है kamala das जी ने और kamala das जी बहुत ही फेमस पोइट हैं और वो जितनी भी पोइट्री लिखती हैं उसके अंदर उन्होंने बहुत बहुत क्लियरली ह्यूमन रिलेशनशिप को मेंशन किया है और ये जो my mother at sixty six है वो भी इसका एक एग्जाम्पल है। तो देखते हैं कि वो कैसे, कितने अच्छे तरीके से वो ह्यूमन रिलेशनशिप को एक्सप्लेन कर पाती है और हमें समझा पाती है। यहाँ पे मदर और डॉटर के ह्यूमन रिलेशनशिप को दिखाया गया है, बोल सकते हैं रिलेशनशिप को दिखाया गया है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। पहले हम अबाउट द पोइट पढ़ेंगे एंड then हम आगे चलेंगे। तो अबाउट द पोइट, पोइट का नाम है kamala das। Kamala Das 1934 was born in Malabar, Kerala. Kamala Das ji का जन्म 1934 में हुआ था और मालाबार केरला में हुआ था। She is recognized as one of the India's foremost poets. वो बहुत फेमस पोइट रह चुकी है इंडिया की। फॉरमोस्ट मतलब फेमस, बहुत फेमस पोइट रह चुकी हैं। Her works are known for their originality, versatility and indigenous flavor of soil. तो वर्क जो है उनका, जितने भी उन्होंने राइटिंग्स लिखी हैं वो ओरिजिनल है, वर्सेटाइल है, मतलब अलग-अलग टॉपिक पे लिखा है उन्होंने। और उनकी पोइट्री या उनके जो जितने भी वर्क्स हैं उसमें आप इंडिजीनियस, स्वदेशी, इंडिजीनियस मतलब स्वदेशी, अपने देश के मिट्टी की आपको झलक दिख जाएगी। Kamala Das has published many novels and short stories in English and Malayalam under the name of Madhavi Kutty. Kamala Das ji ने बहुत सारी नॉवेल्स, शॉर्ट स्टोरीज english और मलयालम में लिखी हैं और उन्होंने उस पर नाम क्या रखा है अपना, माधवी कुट्टी। ये जो नाम रखा जाता है इस नाम को हम बोल सकते हैं pen name. What is the meaning of pen name? जब राइटर अपना राइटिंग के लिए एक नया नाम रखता है जिससे उसको सारी दुनिया जाने, वो नाम पेन नेम कहलाता है। जैसे यहाँ पे माधवी कुट्टी, उनका रियल नेम नहीं बल्कि पेन नेम है। Some of her works in English include the novel Alphabet of Lust 1977, a collection of the short stories Padmavati the Harlot and the other stories 1992। तो उनके कुछ वर्क्स हैं जो english में हैं, जो सबसे पहली नॉवेल है अल्फ़ाबेट ऑफ लस्ट जो 1977 में आई थी, और कुछ शॉर्ट स्टोरीज उन्होंने लिखी हैं जैसे कि Padmavati the Harlot and other stories जो 1992 में आई थी। In addition to 5 books of poetry, और इसके साथ साथ उन्होंने 5 बुक पोइट्री पे भी लिखी है। She is a sensitive writer who captures the complex subtleties of human relationship in a lyrical idiom. My mother at 66 is an example. तो वो काफ़ी सेंसिटिव राइटर हैं, उन्होंने बहुत सारे कॉम्प्लेक्स छोटे-छोटे सबटलीज मतलब छोटी-छोटी ह्यूमन रिलेशनशिप को अपनी पोइट्री में लिखा है लिरिकल ईडियम के फॉर्म में, और my mother at 66 एक उसका एग्जाम्पल है। तो चलो स्टार्ट करते हैं पोएम को। Driving from my parents home to Cochin last Friday morning, I saw my mother beside me.
तो यहाँ पर जो kamala das है वो अपने पेरेंट्स के घर आई होंगी और वो वहाँ से अब जा रही हैं अपने घर वापस। तो वो क्या कर रही हैं, ड्राइव कर रही हैं और ड्राइव करके कहाँ जा रही हैं अपने पेरेंट्स के घर से, तो कोचिन जा रही हैं। कोचिन एक जगह है जहाँ पर एयरपोर्ट है, कोचिन एयरपोर्ट। तो कोचिन एयरपोर्ट पे जा रही हैं अपनी फ़्लाइट पकड़ने के लिए क्योंकि वो अपने घर जा रही हैं। कब गई हैं वो, तो लास्ट फ्राइडे मॉर्निंग, मतलब कि पिछले Friday morning. I saw my mother, उन्होंने अपनी मदर, उनके साथ उनकी मदर है, वो अपनी मदर को देखती हैं। कहाँ पर देखती हैं, बिसाइड में, मतलब कि अपने बगल में देखती हैं। तो मतलब वो ड्राइविंग कर रही हैं अपने पेरेंट्स के होम से, कोचिन जा रही हैं और बगल में उनकी मदर उनके साथ है जिनको वो देखती हैं। Next, doze open mouth, her face ashen like that of a corpse, and realized with the pain that she was as old, as old as she looked, but soon put that thought away. तो क्या कर रही होती है उनकी मदर बेसिकली, डोज। डोज मतलब होता है छोटी सी नैप लेना, शॉर्ट नैप लेना, ठीक है। ओपन माउथ, और उनका मुंह कैसा है, खुला है। आपने देखा होगा कई लोग मुंह खोल के सोते हैं, तो वही उनका मुंह खुला हुआ है। हर फेस एशन, ऐश की तरह है उनका फेस का जो कलर है वो ग्रेइश है, डल है काफी ज्यादा। ऐश का कलर कैसा होता है, ग्रे, तो ग्रे है। Like that of a corpse, और कैसा लग रहा है उनके, उनके, उनका पूरा का पूरा शरीर, उनका जो पूरा चेहरा है वो कैसा लग रहा है, एक डेड बॉडी की तरह लग रहा है। कॉर्प्स मतलब डेड बॉडी, डेड बॉडी की तरह लग रहा है। एंड रियलाइज्ड, और उनको फिर रियलाइज होता है विद पेन, मतलब कि उनको दर्द महसूस होता है अपनी मदर का फेस देखकर। क्यों? That she was old, as old as she looked, मतलब कि उनको ये फील होता है कि उनकी मदर जो है वो उतनी बूढ़ी हो चुकी है जितनी वो दिख रही है। मतलब कि उनकी मदर कितने साल की है, 66 इयर्स की है, और 66 इयर्स की है और वो दिख भी रही है कि हाँ वो 66 ईयर की है, क्योंकि बहुत वो वीक नज़र आ रही हैं, डल नज़र आ रही हैं, पेल नज़र आ रही हैं। But soon put that thought away, और पर जब भी आपको कोई नेगेटिव थॉट आता है तो व्हाट व्हाट यू डू, आप क्या करते हो, आप उस थॉट को हटाने की कोशिश करते हो, कुछ और काम करने लग जाते हो सो that आपके दिमाग, दिल और दिमाग में वो बुरा और नेगेटिव थॉट ना आए। सेम यहाँ पे हमारी kamala das पोइटेस ने भी यही किया। तो जैसे उनके दिल और दिमाग में बुरे बुरे ख्याल आने लगते हैं अपनी मदर के लिए, तो वो उस थॉट को हटाने के लिए वो क्या करती हैं, देखते हैं क्या करती हैं। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं कि क्या पोइटिक डिवाइस यूज हुआ है। तो सबसे पहले हुआ है simile. What is simile? Poetic device क्या होता है पहले हम जान लेते हैं। poetic devices वो होते हैं जो पोइट यूज करता है पोइट्री के अंदर पोएम को बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल और अंडरस्टैंडिंग बनाने के लिए। तो यहाँ पे जो पहला पोइटिक डिवाइस यूज हुआ है वो हुआ है सिमिली। सिमिली क्या होता है? तो जब हम दो अलग-अलग चीज़ों को कंपेयर करते हैं विद एज और लाइक, मतलब हम एज और लाइक का इस्तेमाल करके करते हैं, तो वहाँ पर सिमिली का इस्तेमाल होता है। जैसे यहाँ पे लिखा है ना, her face ashen like that of a corpse, मतलब कि मदर का जो फेस है वो कैसा दिख रहा है, उसके फेस, उनके फेस का कलर कैसा दिख रहा है, डेड बॉडी की तरह। और देखो लाइक का इस्तेमाल किया गया है। The colour of the poetess mother face has been compared to that of a corpse using like her face as and like that of a corpse. तो यहाँ पे सिमिली यूज हुआ है, समझ आया। तो यहाँ पर डेड बॉडी को उनकी मदर के फेस से कंपेयर किया गया है, डेड बॉडी का कलर और मदर के फेस का कलर कंपेयर किया गया है। दो अलग अलग चीज़ों को एज और लाइक से कंपेयर करना ही सिमिली होता है। I hope आपको समझ आया होगा। आगे बढ़ते हैं। And looked out at young trees sprinting, the merry children spilling out of their homes. But after the airport security check, standing a few yards away. अब क्या होता है कि अब वो अपना थॉट हटाने के लिए क्या करती हैं, लुक्ड आउट, वो खिड़की से बाहर देखती है, मतलब कि अपनी मुंडी हटा लेती है अपनी मदर से और वो खिड़की से बाहर देखने लगती है। तो उनको क्या दिखाई देता है, young tree sprinting. What is the meaning of sprinting? भागना। स्प्रिंटिंग मतलब भागना, रन, टू रन। स्प्रिंटिंग मतलब टू रन, तो भागना। तो उनको ना छोटे छोटे यंग पेड़ दिखाई देते हैं, ठीक है, जो स्प्रिंट कर रहे होते हैं। जब आप गाड़ी चलाते हो, जब गाड़ी आगे चल रही होती है तो आपको पेड़ कैसे लगते हैं कि ऐसे नहीं लगते कि पेड़ भागते हुए पीछे की तरफ जा रहे हैं, तो वही बोल रही है। The merry children spilling, merry मतलब हैप्पी, आपने सुना होगा मैरी क्रिसमस, तो हैप्पी, मैरी मतलब हैप्पी। और स्पिलिंग मतलब बाहर आना। यहाँ पर जैसे आप पानी का ग्लास लो भरा हुआ है तो वो गिरता ना, छलकता है, वैसे यहाँ पे जो छोटे छोटे बच्चे हैं वो हैप्पीली अपने अपने घर से, जैसे आप देख सकते हो यहाँ पर घर से बाहर आ रहे हैं, खेल रहे हैं, खुश हैं, वो काफ़ी ज़्यादा एंथुजियाज्म है उनके अंदर, वो अपने घर से बाहर आ रहे हैं। तो यहाँ पर हो क्या रहा है बेसिकली, तो यहाँ पर ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि जो kamala das है वो अपने कार की सिचुएशन को कंपेयर कर रही है आउटसाइड द वर्ल्ड, ठीक है। कार में कैसा है, कार में उनकी मदर है जो काफ़ी वीक है, काफ़ी डल है, पेल है, लेजी है, लेथर्जिक है, है ना, बिल्कुल भी उनके अंदर एंथुजियाज्म नहीं है, है ना, पावर नहीं है, वो ओल्ड है। और बाहर का माहौल कैसा है, यंग है, हैप्पी है। अंदर का माहौल कैसा है, सैड है, है ना। चिल्ड्रन जो है वो काफ़ी खुश हैं और उनके अंदर एक एंथुजियाज्म है, वो यंग है, घूम रहे हैं, फिर रहे हैं, है ना, उनके अंदर एक पावर है, जोश है एक तरीके से, पर अंदर नहीं। तो यहाँ पे कॉन्ट्रास्ट का इस्तेमाल किया गया है। यहाँ देख सकते हो ये रहा कॉन्ट्रास्ट, ये भी एक क्या है, poetic devices है, ठीक है। कॉन्ट्रास्ट का मतलब होता है जब हम दो चीज़ों को में डिफरेंस निकालते हैं, तो यहाँ पे हम डिफरेंस ढूंढ रहे हैं, ठीक है, पोइटिक मदर, पोइटिक, पोइटेस की मदर में और बाहर की दुनिया में, जो जहाँ पे जैसे बच्चे हैं और यहाँ पे you know world जो है ओल्ड और यंग से कंपेयर करके, ठीक है। फिर क्या होता है, after the airport security checkup standing a few yards away. तो अब कहाँ पहुंच गए ये लोग, अब ये लोग पहुंच गए हैं एयरपोर्ट पर। और एयरपोर्ट पे आपको पता है कितना प्राइवेट प्लेस होता है, वहाँ पर सिर्फ वही लोग अलाउ होते हैं जो, अ, प्लेन में बोर्ड करने वाले हैं। तो वहाँ पर सिक्योरिटी चेकअप, चेकअप होता है। तो वो बोल रहे हैं कि जब मैंने सिक्योरिटी चेकअप वगैरह करा लिया तो मैं कहाँ थी, तो थोड़ी सी दूरी पे खड़ी थी अपनी मदर से। आप देख सकते हो इनके और इनके बीच में काफ़ी डिस्टेंस है, है ना, तो उस डिस्टेंस पे वो खड़ी थी।
तो यहाँ पे कौन सा पोएटिक डिवाइस यूज हुआ है, तो पहला हुआ है imagery. What is the meaning of imagery? जब हम किसी वर्ड से कोई इमेज प्रोड्यूस करते हैं जिससे एक रीडर के दिमाग में इमेज बन जाती है, तो उसको हम इमेजरी कहते हैं। जैसे यहाँ पर डिस्क्रिप्शन दिया गया है चिल्ड्रन का, कहा गया कि चिल्ड्रन जो है वो हैप्पीली खेल रहे हैं और ट्री स्प्रिंट कर रहे हैं। तो यहाँ पर स्प्रिंटिंग, ट्री स्प्रिंटिंग और मैरी चिल्ड्रन स्पिलिंग से हमारे दिमाग में एक इमेज बनाई गई है कि जो पेड़ है वो पीछे की तरफ भागते हुए आ रहे हैं और बच्चे बहुत हैप्पीली, एंथुजियास्टिकली यंग है और वो प्ले कर रहे हैं, खेल रहे हैं, बहुत, अ, you know उनके अंदर एक लाइवलीहुड है। अगला है पर्सोनिफिकेशन। जब हम एक नॉन लिविंग बीइंग को लिविंग बीइंग्स की क्वालिटीज़ दे देते हैं, या जब हम नॉन लिविंग बीइंग को या किसी ऑब्जेक्ट को लिविंग बीइंग की क्वालिटी दे देते हैं तो उसको हम कहते हैं पर्सोनिफिकेशन। और यहाँ पे पर्सोनिफिकेशन यूज़ हुआ है ट्रीज़ के लिए, ठीक है। ट्रीज़ को कहा गया है स्प्रिंट कर रहे हैं, स्प्रिंट मतलब रनिंग, भाग रहे हैं, और आपको पता है कि पेड़ कभी भागते नहीं हैं, ठीक है। भागते कौन है? तो ऑफकोर्स ह्यूमन बीइंग्स भागते हैं। तो ह्यूमन बीइंग्स की क्वालिटी देना किसी नॉन लिविंग बीइंग या किसी ऑब्जेक्ट को, ठीक है। और यहाँ पे मैरी चिल्ड्रन स्पिलिंग भी कहा गया है। देखो अब स्पिल कौन करता है? पानी करती है, तो यहाँ पे बच्चों को स्पिल करते हुए बोला गया है, तो यहाँ पे पर्सोनिफिकेशन का इस्तेमाल किया गया है।
I looked again at her, उन्होंने फिर दोबारा अपनी मदर की तरफ देखा, wan, pale as a winter's moon and felt that old familiar ache. अब बोल रहे हैं कि मैंने फिर दोबारा अपनी मदर की तरफ देखा, क्योंकि ऑफ कोर्स वो बाय करना चाह रही होंगी, क्योंकि वो, वो शायद हो सकता है उनको ऐसा लग रहा है कि हो सकता है कि उनकी एक लास्ट मीटिंग हो उनके साथ, है ना, क्योंकि इनके दिल और दिमाग में ये ख्याल आ रहा है कि वो बहुत बूढ़ी हो चुकी हैं, ओल्ड हो चुकी हैं, और पता नहीं मैं दोबारा अगर मिलने आऊँगी अपनी मदर से तो वो रहेंगी कि नहीं रहेंगी। ये सारे ख्याल उनके मन में आ रहे हैं, तो वो दोबारा अपनी मदर को देखती हैं, पर वो क्या पाती हैं? When. When मतलब कलरलेस, मतलब कि अब उनकी मदर के अंदर कोई भी रंग नहीं बचा है, मतलब कि वो काफ़ी ओल्ड हो चुकी हैं, बूढ़ी हो चुकी हैं। पेल, पीली पड़ी हैं, और कैसी पीली पड़ी हैं? एज लेट विंटर्स मून। यहाँ पे लेट विंटर मून से मदर को कंपेयर किया गया है। What is the meaning of late winter's moon? आपने देखा होगा कि सर्दियों में जो मून होता है वो अपनी शाइन खो देता है। आ, अगर आपने नहीं देखा तो आप नोटिस ज़रूर करना, सर्दियाँ आ रही हैं तो सर्दियों में देख सकते हो आप कि जो, जो मून होता है उसकी शाइन बहुत कम हो जाती है, उसकी लाइट ज़्यादा रोशनी नहीं रहती। वैसे ही इनकी मदर थी, बिल्कुल पेल थी, है ना, you know हल्की हो गई थी, वीक फील कर रही थी वैसा। And felt that old familiar एक, इनको फिर दोबारा वही जो फेमिलियर एक होता है, दर्द होता है, अपनी मदर से बिछड़ने का दर्द, अपनी मदर को खो देने का दर्द, वो दोबारा से आ जाता है। क्या दर्द है वो? माई चाइल्डहुड फियर, मेरे बचपन का फियर, मतलब उनके बचपन का फियर। बचपन में भी शायद वो डरती होंगी कि कहीं उनकी मदर उनको छोड़ के ना चले जाएं, है ना, मदर से दूर होने का जो डर था वो इनका, इनको दोबारा आता है, क्योंकि अब उनकी मदर बहुत ओल्ड हो चुकी है। But all I said was see you soon amma, all I did was smile and smile and smile. पर उन्होंने ये जो डर है, ये जो परेशानी है, ये चिंता है, ये अपनी मदर को नहीं शोकेस की और उन्होंने बस स्माइल किया, फेक स्माइल की पर स्माइल की, और उन्होंने कहा कि फिर हम दोबारा ज़रूर मिलेंगे अम्मा। मतलब वो एक होप के साथ कह रहे हैं कि सी you soon अम्मा, मैं तुम्हें दोबारा ज़रूर देखूंगी अम्मा। और all I did what, all उन्होंने बस क्या किया, स्माइल किया, स्माइल किया और स्माइल किया। ये फेक स्माइल थी, पर वो अपनी मदर को परेशान नहीं करना चाहती थी, वो मदर को वरी नहीं देना चाहती थी कि उनको वरी हो रही है कि उनकी मदर की हालत अब बूढ़ी हो चुकी है, मतलब ख़राब हो चुकी है उनकी हालत। यहाँ पे कौन कौन से poetic devices यूज हुए हैं, तो पहला हुआ है सिमली। पोइटेस की जो मदर का फेस है वो किससे कंपेयर किया गया है, लेट विंटर मून से कंपेयर किया गया है, और एज का इस्तेमाल किया गया है, आप देख सकते हो pale as late winters moon. तो मदर का जो फेस है वो यहाँ पे दोबारा कंपेयर किया गया है, पर विंटर के मून से किया गया है, पहले वाले में डेड क्रॉप से किया गया था। इसमें और क्या यूज हुआ है, सिम्बॉलिज्म यूज हुआ है। सिम्बॉलिज्म मतलब कि जब हम किसी चीज़ को इस्तेमाल करते हैं किसी चीज़ के लिए, तो जैसे यहाँ पे विंटर का जो मून है वो डीके, डेथ, डेथ को सिग्निफाई कर रहा है कि जो मदर है वो डीके हो रही हैं, ओल्ड हो रही हैं, ओल्ड, ओल्ड हो रही हैं, काफ़ी ज़्यादा you know बूढ़ी हो रही हैं, इस तरीके से। रिपीटेशन क्या होता है, जब एक ही वर्ड का बार बार रिपीट किया जाता है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो सिमली, सॉरी स्माइल, स्माइल और स्माइल तीन बार यूज हुआ है, रिपीट हुआ है, रिपीटेशन बोलते हैं। एलिट्रेशन का मतलब क्या होता है, जब एक ही लाइन के अंदर सेम साउंड से स्टार्ट होने वाले, सेम लेटर से नहीं साउंड से, सेम साउंड से स्टार्ट होने, होने वाले एक से ज़्यादा वर्ड होते हैं, तो उनको हम क्या बोलते हैं, एलिट्रेशन बोलते हैं। जैसे कि all I said was see you soon अम्मा, तो यहाँ पे देखो सी सून, स, स का साउंड आ रहा है, यहाँ पे भी स का साउंड है, यहाँ पे भी स का साउंड है, सी you soon अम्मा, समझ गए। तो ये थी हमारी poem my mother at sixty six. I hope आपको ये समझ आई हो।
I hope आपको ये पोम अच्छे से समझ आई हो। अगर इस पोम से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और आपको ये वीडियो अच्छे से समझ आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ ऐसी और भी वीडियोज़ के लिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।